टॉप 15 फ्याक्ट्स अवाव टाइटानिक फ्याक्ट नमर वान टाइटानिक अपने समय में दुनिया का सबसे बड़ा समिधरी जहाज था यह उस समय इंसान द्वारा बना गई सबसे बड़ी चीज थी खोज करता आज तक इस बात पर एकमत नहीं है कि टाइटानिक क्यों दो तुकडों में बढ़ गया फ्याक्ट नमर टू टाइटानिक जहाज को 1909 में 3000 लोगों के टीम ने बनाना सुरू किया और सिर्फ 26 महिनों में यानी 1911 तक इसे बना डाला यह जहाज तीन खुडवलों के मेदान जितना बड़ा है फ्याक्ट नमर टू टाइटानिक 10 अपरेल 1912 को इंगलंड के साउथ आंटन से नी योर्के और रवाना हुआ चार दिन सब ठीक ठाक चलता रहा और 14 अपरेल 1912 को राद 11 बच कर 40 मिनिट पर यह अक हिम परबत से टकरा गया और इसके निचले हिस्सों में पानी वरना सुरू हो गया चाहज से टकराने वाला हिम परबत लगभग 100 फिट उंचा था यह ग्रीन लैट के ग्लैसियर से आया था लगभग 2 घंटे 40 मिनिट बाद चाहज पूरी तरह समुद्रों में डूग गया एक अनुमान के मुताबिक जाहज पर 3500 लोग सवार थे जिन में से लगभग 2600 यात्री और 860 क्रू मेंबर्स थे इन में से 15 से लोग इस हाथसे में अपनी जान गवा वेटे इस दुरगटाना में मरे सिर 306 लोगों की लास ही मिल पाई थी टाइटानिक जाहज पर सिर्फ 20 लाइब बोर्स ही थी जो इसके केबल एक टिहाई लोगों को बचाने के लिए परियाब थी अगर जाहज पर ज्यादा लाइब बोर्स होती तो सायद इतने लोगों की जान नहीं जाती टाइटानिक जीस पानी में डुबा था उसका तापमान माइनस टू डिग्री सेल्सियस था जिन में कोई भी व्यक्ती 15 मिनिट से ज़्यादा तक जिन्दा नहीं रह सकता था जाहज के धीरे धीरे डूबने की खबर मिलने के बावजूद धी इसके म्यूजिसियन इसके डूबने के व्यक्तक गाना बजाते रहे ताकि बो और कुछ समय बाद मनने वाले जार रहे लोगों अपने आखरी पल को खुशी से भिता सके तक नमबर नाइन टाइटानिक को हर दिन 600 टन कोईले की जरूरत होती थी इसकी 860 क्रू मेंबर्स के टीम में से 116 का काम सिर्फ कोईले को भट्यों में डालना था इस जाहज की चिमनीओं से रोजाना 100 टन धुआ निकलता था टाइटानिक की चार बड़ी बड़ी चिमनियों थी जिन में से सिर्फ तीन से धुआ निकलता था, चोथी चिमनी नकली थी और केबल जाहाज का संतुलन बनाने के लिए लगाई गई थी टाइटानिक पर कई फिल्में और डॉकुमेंटरिस बन चुकी हैं पर 1997 में बनी टाइटानिक फिल्म सबसे ज़्यादा चाचा में रही इस फिल्म को बनाने का खर्श उस समय के हिसाफ से टाइटानिक जाज को बनाने से भी 14% ज़्यादा था सच में हॉलिवड मुवी मेकिंग कोस्ट रियल लाइफ इंसिडेंट से भी ज़्यादा होता है टाइटानिक में फास क्लास में सफर करने के लिए आज से करीब 100 साल पहले 4350 डॉलार चुकाने पड़ते थे वहीं सेकेंड क्लास के लिए 1750 डॉलार और थार्ड क्लास के लिए 30 डॉलार की रकम चुकानी पड़ते थी आज के वक्त में डॉलार की किमत को देखा जाए तो एक यात्री को 50 लाक रुपए खच कर इसमें सफर करने का मौका मिलता फ्याक नमबर थाटिन टाइटानिक के मैक्सिमम स्पीड 43 किलोमेटर पर हावार थी टाइटानिक में लगे इसीटी को 16 किलोमेटर दूर तक सुना जा सकता था टाइटानिक के निर्मान के दोरन 500 से ज़्यादा लोग को चोट आई थी और दो लोग तो मारे भी गए थे जाहज के 860 क्रू मेंबर्स में से सिर्फ 23 माईल आए थी टाइटानिक जाहज पर 13 नए साधी सुदा जोड़े अपना हनीमून मानाने के लिए आए थे इस जाहज पर 9 कोट्ते भी सवार थे पर इन में से केबल दो ही इस हासे में जिन्दा बचवाए विडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्स्राइब कर दीजिए मिलते हैं नेक्स्ट एपीसोड में जय जगनात